Dear student, we have to discuss about Hula Hoop Hop and Treasure Hunt. आज हम जो बात करने जा रहे हैं, हम स्किल्स की बात करने जा रहे हैं। देखिए, हमने बात की तीन डायमेंशन की, और तीन डायमेंशन में हमने कॉग्निशन की बात की, हमने बिहेवियर की बात की, हमने स्किल्स की बात की। अब देखिए, जहाँ पे अब स्किल्स की बात आती है तो बुनियादी तौर पर वहाँ पर माइंड मसल कोऑर्डिनेशंस हैं। अब माइंड मसल कोऑर्डिनेशन जो है उनको भी आपस में डेवलप करने का एक अमल है। उसके लिए हम बहुत सी गेम्स बच्चों को देते हैं खेलने के लिए। उनमें ये गेम है जिसके ज़रिए हम गेम के ज़रिए बच्चे की जो लर्निंग कर रहे हैं वो लर्निंग है उसकी माइंड मसल कोऑर्डिनेशन है। अभी आप देखें कि मैं चंद एक पहले आपको एग्जांपल दूंगा कि जैसे आप देखें, हम राइटिंग एक स्किल्स है। वो स्किल कैसे है? कॉग्निशन, माइंड, ये मसल, यहाँ की कोऑर्डिनेशन, और उसके बाद आप ये राइट करते हैं। इसी तरीके से जंप करना ये भी एक स्किल है, ड्राइविंग ये भी एक स्किल है। अब आप देखिए, इन स्किल्स के अंदर जितनी भी स्किल्स हैं, अगर आप इन स्किल्स को देखें तो इनके अंदर बुनियादी तौर पे जो कोऑर्डिनेशन है वो माइंड और मसल की कोऑर्डिनेशन है। अब जब हमने माइंड और मसल की कोऑर्डिनेशन करनी है तो उसके अंदर इस गेम को हम इन्वॉल्व करना है। अब देखें, इस गेम के अंदर होता क्या है कि बच्चा जो है वो उछलता है, एक पाँव पे चलता है, कभी दूसरे पाँव पे चलता है और अपने पाँव को चेंज करता है। अब बुनियादी तौर पे क्या हो रहा है, वो माइंड मसल की कोऑर्डिनेशन डेवलप हो रही है। इसके एक और एग्जांपल मैं आपको देना चाहूँगा कि ये जो छोटी सी एक एक्सरसाइज है या छोटी सी जो गेम है जिसके अंदर बच्चे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं और इंटरेस्ट लेने के बाद बच्चे उसके ऊपर गेम के अंदर वो सीख रहे होते हैं, उसकी लर्निंग क्या हो रही होती है? उसकी लर्निंग बिल्कुल इसी तरह हो रही होती है कि जिस तरीके से आप किसी बड़े बच्चे को ड्राइविंग सिखाना चाहते हैं। अब देखें, जब आप ड्राइविंग सिखाना चाहते हैं तो उस वक्त आप क्या कर रहे होते हैं, आप बुनियादी तौर पे उसके अंदर जो गाड़ी के अंदर कब उसने क्लच दबाना है, कब उसने ब्रेक दबानी है और कब उसने रेस देनी है।
इन तीनों चीज़ों के जो ऑर्डर हैं वो उस माइंड के साथ, इसके मसल्स के साथ, टांग की मसल के साथ उसको कोऑर्डिनेट करते हैं। जब हमने स्किल्स डेवलप करनी है और वो माइंड मसल के साथ हमने कोऑर्डिनेशन डेवलप करनी है तो हम उसके अंदर ये गेम भी ला सकते हैं और Treasure Hunt भी कर सकते हैं कि आप एक बच्चे को छोटी सी एक्टिविटी करवाएं कि एक हमारे पास अगर कोई आपके पास छोटा सा ग्राउंड है तो उस ग्राउंड के अंदर जो है ना आप उसको बताएं कि वो मुख्तलिफ़ चीज़ें लेके मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ जब करेगा तो उन तमाम एक्टिविटीज़ के अंदर उसकी स्किल्स डेवलप हो रही होंगी। वो चाहे वो गेम के ज़रिए कर रहा हो या वो अपने घर के आउटसाइड छोटी सी जगह बना के उसके अंदर अगर कोई एक्टिविटी कर रहा हो, चाहे वो छोटा सा घर बना रहा है, कोई गार्डन बना रहा है, कोई जो है ना हट बना रहा है, किसी किस्म की भी चीज़ें अगर वो डेवलप कर रहा है तो वो बुनियादी तौर पर वो स्किल्स उसके अंदर डेवलप हो रही हैं। That is called the mind muscle coordination जो है ना उसकी डेवलप होती है। इस डेवलपमेंटल प्रोसेस के लिए हम इन गेम के ज़रिए बच्चों को लर्निंग को इफ़ेक्टिव बनाते हैं।